कुक्यात अपरादी आबू उर्फफ फिरोस खान ने पूरे विधर्ब में गांजे और ड्रक्स का गोरिक धिंदा पहलाया है इतना ही नहीं गरीब और कमजोर पाच लोगों को धमका कर आबू और उसके भायों ने उनकी जमिनों पर कबजा जमाने का काम भी किया है ताजाबाद की निराला सोसाइटी में रहने वाले एक पिडित परिवार को भी आबू और उसके भायों ने धमका कर बेगर कर दिया है पिछले 14 वर्ष से यह पिडित परिवार अपने ही घर से बेगर हो गया है वही आज भी पेडित परिवार के मकान में आबू के चार किरायदार रह रहे है नापूर पुलिस ने आबू को भंडारा से गिरफतार किया है पिडित परिवार को नयाय मिले इसलिए शिकायत करता फिर्दोस खान ने नाप्पु में हुई पत्रकार परिशद में गुहार लगाई है पुलिस ने अवज धंदों से कमाई अबू की संपती को अपरादी अबू उर्फ फिरोज खान जबत करने की तैयारी भी दिखाई है ऐसे में पिडित परिवार को उम्मिद है कि अब उन्हें भी नयाय मिलेगा पिडित परिवार की शिकायत पर पिछले वर्ष क्राइम रांच ने अबू और उसके भाईयों के खिलाप मामला भी दर्श किया लेकिन परिवार को अब तक उनका घर नहीं मिल पाया है शिकायत दर्श कराने के बाद परिवार को धंकाया भी जाने लगा था पिडित फिर्दोस खान ने बताया कि निराला सोसाइटी में उनके तीन प्लॉट और एक मकान है अबू और उसके भाईयों ने वर्ष 2007 में पिडित परिवार को धमका कर मौजा दिगोरी में प्लॉट क्रमांक 11, 12, 13 साइथ मकान पर कबजा कर लिया परिवार को धमका कर महाल के रजिस्टरी कार्यले ले जाये गया जहाँ अबू और उसके भाईयों वो अपने रिष्टेदारों के नाम कागजात तैयर कर आए और उस पर पिडित परिवार से हस्ताक्षर करवाए दमकियों के डर से परिवार वर्षों तक इदर उदर भटकता रहा है कुछ लोगों का सपोर्ट मिलने से अगस्त 2021 में परिवार के फिरदोस खान ने अपराच शाखा में यह पूरा मामला बता कर अबू और उसके भाईयों के खिलाब शिकायत दर्च कर आई लेकिन पिडित परिवार को अब भी नयाय नहीं मिला है आलम यह है कि शिकायत करता सडकों पर सोने के लिए मजबूर है वही उनके बहन दूसरों के घर में बरतन धोने का काम कर अपना गुजर बसर कर रही है पिडित परिवार को नयाय मिले इसलिए शिकायत करता फिरदोस जब परिशान है, हमारा भाई हमारे वहने किराये के मकान में रह रहे हैं, बटतन मांज रहे हैं, हम बुद परिशानी उठा रहे हैं, हमको हमारा घर चाहिए. अपने सपनों के उड़ान भरने के इच्छा, तो हर किसी की होती है, पर पंग भी तो मस्बूल होने चीए, जो देता है, फ्लाइवील एविएशन अचाडमी एक ऐसा इंस्टिटूट है, जहां पर एरलाइन और एरपोर्ट होस्पिटालिटी और टूरिजम मैंजमेंट, फ्लाइवील एविएशन अचाडमी इव दिग्री और दिप्लोमा विद जोब, फ्लाइवील एविएशन अचाडमी, 365 गाली नगर, LAD कॉलिट स्क्वेर, बसाइड करनाथका बंक नागपुर